दोस्तों अगर आप personal loan लेकर बैठे हुए हैं आपने किसी bank से personal loan लिया है और अब आपके bank से जब EMI कटती है तो आपका दिल दुखता है क्योंकि आपने personal loan के amount को कहीं ना कहीं यूज कर लिया है पैसा आपके account से कटता है दिल आपका यहां पे जलता है तो इस जलते हुए दि को कैसे आपको बुझाना है यानि कि अपने personal loan को कैसे जल्द से जल्द खतम करना है यह information इस वीडियो में देने जा रहा हुँ और जल्दी से जल्दी अपने loan को payment करके आप बहार निकालिया और जो पैसा आपके account से EMI के रूप में जा रहा है उस amount को आप रोपके investment करिए औ और जीवन को आप उन्नत्ती की ओड ले जाए लॉन लेकर नहीं bank को लॉन दे करिए यानि कि investment करके पुड़ी वीडियो को अंतक देखेगा मैं हूँ अब्दुल और आप देख रहे हैं अगर आपने किसी बैंक से personal loan ले रखा है चाहे state bank of India से ले रखाओ से ले रखाओ से ले रखाओ सीटी बैंक का अगर आपने personal loan ले रखा है कोटाइक बैंक भी personal लॉन देता है या किसी non banking finance company लाई के आपका अधित्य बिल्डा हो गया टाटा capital हो गया या फिर आपने पेशन से लॉन ले रखा है तो यह सारे banks आपको इसलिए personal loan देते हैं क्योंकि यह लोगों के पैसों को अपने पास रख के उस पैसों को investment करते हैं investment का मतलब आपको देना और आपसे ब्याज कमा के उन लोगों को बापिश देना खुद भी कुछ कमाई करना bank का man moto आपसे ब्याज कमाना है और आप लोगों का man moto पैसे लेकर कोई ना कोई काम करना है लेकिन जिंदगी में कभी कभी ऐसा होता है जैसे कि बहुत सारे किर्केटर आप लोगों को सिखा रहे हैं कि चल पैसे लगा dream 11 खेल कोई कहरा रमी सरकल पे पैसे लगा ले कोई कहरा जंगली रमी पे लगा ले तो दोस्तों यह सब क्या चीज़ है कहीं न कहीं कोई लोग आपको ट्रैप में फसाने के लिए आपको इनक्रेज करते हैं यान मैं दो महिने में double करवा दूँगा इस वाले scheme में लगा ले कोई कहता है कि आप एक काम करो share market में पैसा लगा लो तो अगर आप इन सब चीजों के लिए पैसा लेकर और आपने इन चीजों को किया और आपको घाटा हो गया और आपकी EMI जारी है तो आपको बहुत दिक्कत ह होता होगा दर्द होता होगा तो दोस्तों इस दर्द से आपको कैसे बहान निकलना है आप लोगों के लिए मैंने वीडियो बनाई थी कि देखिए परस्नल लॉन होता क्या है और परस्नल लॉन में कुछ टरम्स होते हैं जैसे फोर कलो जो गया पार्ट पेमेंट हो गया और इंटर्स्ट हो गया, यह सारी चीजों पर जो मैंने वीडियो बनाई है, आप जाकर देखेंगा, तो कुछ आपको knowledge ही मिलेगा, जाकर देखेंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो दोस्तो अगर आपको personal loan का payment फटा फट करना है, तो सबसे पहले आपको यह करना है, जैसे आपकी single EMI जारी है, आप उसको double EMI कर लो, आप bank से जाकर बात करके loan को schedule करवा सकते हो, और double EMI के रूप में 5 साल का अगर loan है, तो आप 20 साल में खतम कर सकते हैं, दोस्तों आपको पता है, कि आपका personal loan का rate of interest होता है, वो reducing होता है, यानि कि आपका जैसे जैसे principal down होता है, आप आपका interest down होता हुआ चला जाता है, शुरू में आपका interest बहुत लगता है, और बाद में कम लगता है, तो आप जितना जल्दी उस चीच को खतम करेंगे, उतने 20 साल के लिए, और अगर आपने 12% पे लिया, तो reducing में आपका जो एक साल का ब्याज जागा, और उस एक लाज को अगर आप रखेंगे 5 साल के लिए, तो total आपको एक लाज 30 रुपे बैंक को पे करना होगा, लेकिन अगर आप उसी को धाई साल में खतम कर देंगे, तो आपका मातर एक लाज 15,000 रुपे मूल धन और सूध जाएगा, इस परकार आप calculation कर सकते हैं, कि आपका 10 लाज का है, 8 लाज का है, 15 लाज का है, तो जितना जल्दी आप पोशिश करेंगे, आपका ब्याज बचेगा, ये एक तरीका मैंने आपको बताया कि डवल आप करके EMI को खतम कर सकते हैं, दोस्तो परसनल अनका आमोमन जो rate of interest होता है, वो 10.50 से अभी फिलाल चलता, रेपो रेट बढ़न उस गोल्ड को किसी भी गोल्ड कमपनी के पास रखके, उसका rate of interest दोस्तो आज से सारे 8% होता, और कहीं कहीं आप bargaining कर लेंगे, तो आपको मन्तली 0.5% के rate of interest मिल जागा, आप उसको रखके, आप अपने personal loan को कलोज कर लीजिए, जब आपके पास पैसे हो तो उस गोल्ड को आ आपके घर पे है, जैसे आपने कोई घर ले रखा है, या फिर आपने कोई PPF अकाउंट खुला के उसमें investment कर रखा है, तो दोस्तों यह सारे paper के भी दम पे आपको loan मिल जाता है, जिसका rate of interest जो होता है, वह personal loan के मुकाबले बहुत ही कम होता है, आपको पता loan against property का rate of interest जो कितना आपका बचत होगा, कितनी जल्दी आपका loan खतम हो जाएगा, तो यह सारी चीज़े अगर आप कर लेते हैं, तो आप अपने debt trap से, यानि कि जो आप payment कर रहे हैं, व्याज दे रहे हैं, वो जल से जल से खतम कर लेंगे, और आपका personal loan भी खतम हो जाएगा, कोशिश करि यानि कि धाटे और नुकसान को compare करके ही loan लेने की कोशिश करिए, तो दोस्तों आसा करता हूँ इस वीडियो में जाए वो बात मैंने आपको बताए कि आपको अपने loan को जल से जल कैसे खतम करना है, इन बातों को follow कर, आप अपने personal loan को खतम कर सकते हैं, और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को subscribe करिए, bell button दवाना नहीं भूलिएगा, अगर इस वीडियो को आप देख रहे हैं Facebook पे तो हमें follow करिए, हमारी website www.hkips.com visit करिए और blog परिए, blog मिलेगा वो जो आपके काम का हो, वीडियो को like करिए, share करिए और comments करना नहीं भूलिएगा, कोई सवाल या जवाब मन में आ रहा है, कोई doubt है, confidential है, तो इस WhatsApp में आईए, मैं और मेरी team help करेगी उसका answer देने में, मिलते हैं फिर next वीडियो में रखेश्यत का ख्याल, दोस्तों, जान है तो जहान है, see you! झाल